तो दोस्तों आज आपके साथ सेर कर रहे हैं बचे हुए आठे का की रेसिपी और दाल की रेसिपी जो सुबह हम बनाते हैं बच जाती है थोड़ी बहुत उसको हम रात में कैसे यूज करें तो यह देखिए मैंने फ्रेज में रख दी थी दाल को और यह जम गई है और यह तो उसे थोड़ा सा मार लेते हैं इसे यह सॉप्ट हो जाएगा इसे यह सुबह की बचीवी आठे की रोटिया बना लेते हैं लेकिन मेरी दाल बहुत बच गई थी और रोज रोज दाल में फिर फ्राइ करना तो मैंने सुचा कि आज कुछ रिफरेंट बना लेते हैं तो आ इसे पर हम बेल लेते हैं तो यह देखिए इस तरह से बरी सी रोटी बेलनी इस तरह से रोटी बेलते हैं उतना ही वाला आठा बिलकुल रोटी वाला ही आठा है सॉप्ट आठा है और यह देखिए तो बहुत ही मोटा इसको नहीं बेलना है आपको पतला बिलना है और बहु कोऱी की टार इससे कटिंग कर लेते हैं और फटा की ऐसा आप चोटी पूरी हम कर सकते हैं लेकिन इस तरह से ग्लास से कर सकते हैं तो यहाप साइड़क कि नारख को मेर्ट इस था देंगे और इस तरह से पर युट्सwen GO तो इसी तरह से बड़ी रूटी बेखे करने और ग्लास से ठीशिप छूटी कटूरी जो भी आपके पैस है उससे आप कट्क कर सकते हैं साइद के किनारह की हैँ पूरियां बना ने गुए तो से चेहरे से टयुकि कर Lी आई, दोनों साइब के किनाले कुमोर के इस तरह से हम करेक्ट कर लेते हैं, सबस्में इस्सक्स चार चुर्णट बनानी है उससे जगादा नहीं तो फिर से वसे हम बड़ी से रोटिया बेल लेंगे और सारे तरह से कटिंग कर लेगे और फिर से वैसे ही हम सेख दे देंगे बहुती मज़ेदार सी रेसिपी बनती है और बहुती मतलब बहुती डिफरेंट रेसिपी बनती है इसे आप तुरन सांकर आटे से भी मना सकते हैं और दाल के साथ बना सकते हैं यह वैने बज्चे हुए आटे और दाल का यूस किया है यहां पर दिखिए मेरे सारे सेफ बन कर इस तरह से रेडी हो गए है इसी तरह का हमें सेफ बना कर रेडी कर लेना है अब चलते हैं गास कि अफरण तो यहां पर गैस पर मैंने पानी बॉयल होने के लिए चरहा दिया था पानी बिल्कुल बॉयलिंग पॉइंट पर होना चाहिए एक दम खौलता हुआ पानी तो यहां पर थोड़े से पानी में हम थोड़े से हल्दी रा लेंगे थोड़े से लाल मुची रा लेंगे और थोड इसमें दाल लेना है तो इसमें थोड़े से नमक भी रा ले हैं तो यहां पर देखिए फ्रंस इसे बॉयल होते हैं करीब 2-3 मिनेट हो गया है और इसका कलर भी अब चेंज हो गया है इसके पहचान यही है कि यह सेत थोड़ा पानी में उपर की दिरब चले आएंगे और इसमें साइनिंग आजाएगी यह देखिए थोड़ी से इसमें साइनिंग आगई है तो इसका मतलब है अब यह हो चुके हैं अब हम इसे प्लेट में निकाल रहेते हैं यह काफी अच्छा बाद में यूस्ट करेंगे। तो यहां पर हमने निकाल लिया और अब फिट से हम एक पैन चाहिएंगे, पैन में करीब वान फ्रून मस्टर्ड वाइल डाला है, साथी साथ इसमें थोड़ा जीरा हम डालेंगे, पुड़ा एक चमज भर के, जीरी की मात्या थोड़ा जादा थोड़ी सी हमने प्यास डाली है जb आएं तो यहां घंड़ी पत्त हमने बहुत सार इसमें यूजे करेंगे इसी पानी को हमें डालना है और और बची हुई जो डाल है वह राली तो इस तरह से गढम पानी में डालना है तो यहां पर दीजिए हमने डाल डाल दिया है और अब अच्छे से पानी के साथ मिक्स कर लेंगे तो यहां पर इसे हम अच्छा से मिक्स कर लेंगे, बरियासे कडिब, 102 मुनियरेट के कडिब हम इसे बरियासे से बॉयल कर लेना है। ठोड़ी से हम पानी और इसमें डालेगे तो से मोई पानी मैं उसके रही हूं। और अहां पानी योज़ किया है तो थोड़ी से टेस्ट को बैलन्स करने लिए हमने नमक डाला है अब इसमें जाएगा बस एक मेन इंग्रीडियेंस और उसके सिवह हमें कुछ नहीं डाला है तो यहां एक चमज भर कर हमने डाला है सांभर मसाला सांबर मसाला तो बहुत की अच्छा तेज़ आता है as a इसे भी बहुत ही अच्छा यह फ्लेवर आता है इसका लेकिन एक बार सामर मसाला ही आप डाल कर देखिए अब यहां पर बने हुए हम आटे के सिप्स को हम इसमें डालेंगे आड करेंगे और यह देखिए हमने सारे को इसमें डाल दिया है को हमारे हाए है इसे डाल पिटी कहते हैं जिसे हम बनाते हैं आठे और डाल से और इसमें कुछ मसाले डाल कर देखिए बहुत सारी जगहें से दाल की दिल्हन में डालेंगे एक चम्मज भर की सुदगी बहुत ही बढ़िया सा इसका टेस्ट आजाएगा तो गी डालने के बाद हमेंसे इसे मिक्स कर लेना है और अब हम चलिए इसे सफ कर लेते हैं इस मज़ेदार सी रेसिपी को तो रात के डीनर में मैंने इसे बनाया था और यह देखि और इसे हम सर्ब कर लेते हैं तो बहुत ही मज़ेदार सी लगती है एक रेसिपी तो आपको कैसी लगी बच्चे हुए आटे और दाल की रेसिपी आपको अगर यह रेसिपी अची लगी हो तो वीडियो को लाइक किजिए शेयर किजिए चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब किजिए बेल आइकन क्रेस किजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप भी इसी तरह एक बार ये रेसीपी बनाइए और कमेंस जरूर कीजिएगा आपको मेरी रेसीपी कैसी लगी इस मज़िदार सी रेसीपी को एक बार बनाना तो बनता है तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार सुक्रिया बाई बाई थैंक यू